मुखे मंत्री डॉक्टर मोहन यादाव और बीजेवी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने सुतनतरता दिवस पर भारतिय जंता पार्टी के प्रदेश कारियाले में धोजा रोहन किया। 2018 समारों में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और प्रदेश अध्यक्ष ने प्रदेश वासियों और पार्टी कार्टाओं को सुतनतरता दिवस की हार्दिक शुबकामनाई देते हुए कहा कि एक लंबी लड़ाई और क्रांती कारियों के बलिदान से हमें आजादी वि हैं ताकि प्रदेश को देश का सबसे अग्रिन राज बनाया जा सके आज प्रदेश अध्यक स्रिमान विश्नत सर्माजी के साथ में हमने जहिंदावंदन किया है आजादी का यह पर्व उत्सा उमंग और उल्लास से बरावा है हम सब अपने अपनी पूरी समता योगिता से विक्सित मत्रदेश विक्सित भारत दुनाने के लिए आगे बढ़े सवतंतरता सेनानियों प्रांधिकारियों सहीदो तमाम लोगों के बलिदान के बाद यह दिती चण आया है हम उनका बलिदान कभी नी भूलेंगे लेकिन यह सश्री प्राधन मंत्री के नेत्रत में निनमोदी के नेत्रत्व में हम विक्सित भारत के संकल्प को पूरा करने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहे हैं प्रदेश में मुख्यमंत्री जॉक्टर मोहान यादव के नेत्रत्व में प्रदेश को देश का अग्रिन रज्च बिनाने के संकल्प के साथ हम निरंत प्रधान मंत्री नरेद मोदी के नित्रत में भारत दुनिया का सिर्म और पने का पावन परवपर सभी प्रदेशवासियों को सभी भारती जंता पार्टी के कार्करताओं को बहुत हार्दिक बधाई और शुक्रामना है आज का दिन हम सब लोगों के लिए उत्सार उमंग का पर वो तो है ही लेकिन माननी प्रधान मंत्री नरेद मोदी जी के नित्रत में भारत का जो संकल्प है वहीं मध्य प्रदेश में हमारे मुक्य मंत्री डाक्टर महौन यादव के नित्रत में सुरने मध्य प्रदेश के संकल्प को आज हम दरता के साथ लेकर संकल्प को पूर एक बार मध्य प्रदेश के सभी प्रदेश वासियों को सभी कारिकरताओं को हारतिक बधाई और शुब कामना है। दाक लियू